आज हम डिस्कस करेंगे E for environment. Environment means होता है हमारे चारों तरफ जो भी चीज़ें होती हैं, सराउंडिंग में जो भी चीज़ें होती हैं उसे हम environment कहते हैं। Let's know, हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे अबाउट environment, सेविंग environment, कैसे हमें इस environment को सेव करना है, पॉल्यूशन एंड इट्स टाइप्स, कितने पॉल्यूशन क्या होता है और उसके कितने टाइप्स होते हैं, क्लीन सराउंडिंग्स, हमारे चारों तरफ क्लीननेस होनी चाहिए उसके बारे में। अब देखिए यहाँ पर कुछ हमें गिवन है, एक पिक्चराइजेशन किया हुआ है। Why are burning the garbage, why are you burning the garbage, आप गार्बेज को क्यों जलाते हैं, क्यों जलाते हैं? Because it is waste. दूसरा पर्सन कहता है हम इसलिए जलाते हैं because it is a waste. Burning will help to reduce the garbage. अगर हम गार्बेज को जलाते हैं तो ये गार्बेज को रिड्यूस करने में हेल्प करती है बर्निंग, इसीलिए हम गार्बेज को जलाते हैं। बच्चा कहता है, आगे कहता है कि भाई जो बर्निंग है causes smoke that makes air dirty, you we will have to inhale harmful gases. अरे बर्निंग तो स्मोक कॉज करती है जो कि एयर को गंदा करता है, डर्टी करता है, और you will have to inhale, और उसी उन्हीं हार्मफुल गैसेस को आप एयर में से इनहेल करते हो, यानी कि सांस लेते हो, रेस्पिरेशन की प्रोसेस में इनहेल करते हो। गैसेस को जो हम अंदर लेते हैं उसको कहते हैं हम इनहेलेशन। तो सामने कैब वाला पूछता है कि अगर भाई बर्निंग नहीं कर सकते तो what should be done with garbage then, फिर हमें गार्बेज के साथ क्या करना चाहिए? तो बताया गया है कि हमें क्या करना चाहिए गार्बेज के साथ, we make, we can make pits and put waste like vegetable peels, papers and leaves, जो in it means vegetable peels या पेपर या लीव्स, ये सभी क्या कहलाते हैं, गार्बेज कहलाते हैं। तो आपको क्या करना है कि आपको एक पिट करना बनाना है, यानी गड्ढा बनाना है और उसमें उस वेस्ट को डाल देना है। और वेस्ट किस टाइप के, जैसे वेजिटेबल्स पील्स हैं, वेजिटेबल पील्स का मीन्स क्या है, सब्जियों के जो छिलके होते हैं, पेपर्स हैं या लीव्स हैं, उसमें डालना है। It will turn into manure over the time, after some time ये ही क्या बन जाएगा आपका, मैन्योर बन जाएगा। तो पूछता है कि भाई ये मैन्योर क्या होता है? मैन्योर कहते हैं ऐसा खाद जो कि ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस के डिकम्पोजिशन से बनाया जाता है, उसे हम क्या बोलते हैं, मैन्योर। ठीक है, बात समझ में आई यहाँ तक कि? तो भाई वो पूछता है कि that is a good idea, वो बोलता है कि भाई ये बात तो बिल्कुल ठीक है, इससे तो हम मैन्योर बना सकते हैं, इससे तो डबल बेनिफिट है, environment भी पॉल्यूशन नहीं होगा, एयर पॉल्यूशन भी नहीं होगा और हमें खाद भी मिल जाएगा।
I shall do it, मैं इसे करूँगा, and ask other to do the same, और और लोगों को भी बताऊंगा कि वो भी ऐसा ही करें। बात सही है। यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दी गई हैं, उनमें हम आपसे पूछेंगे कि सर्किल करना है आपको जो राइट है, क्या चीज़ें ठीक हैं क्या गलत हैं, तो आप इसका आंसर मुझे देंगे। ये क्या कर रहा है बंदा, ये गार्बेज किस में है, डस्टबिन में डाल रहा है, तो ये राइट है या रॉन्ग है? This is a good habit और bad habit? Right, very good. और ये वाटर, एक वाटर बॉडी है जिसके अंदर एनिमल्स को ये बाथिंग करा रहा है, तो ये राइट है कि रॉन्ग है?
रॉन्ग।
रॉन्ग है, ऐसा नहीं करना चाहिए, इससे क्या होगा, वाटर पॉल्यूशन होगा। ये डस्टबिन के अंदर वाट, ये वाटर है, उसके अंदर कचरा डाल रहा है डस्टबिन के अंदर, तो ये सही कर रहा है कि गलत कर रहा है?
सही है।
सही कर रहा है। ये अपने कैरी बैग में वेजिटेबल्स फ्रूट्स लेकर आ रहे हैं, तो ये राइट डिसीजन है इनका या रॉन्ग डिसीजन है?
रॉन्ग।
कैरी, ये पॉलिथीन नहीं है, ये इनका कैरी बैग है खुद का। यहाँ पे एक शिप से स्पिलेज हो रहा है ऑयल्स का, समुद्र और सी और ओशंस के अंदर, ये राइट है कि रॉन्ग है?
रॉन्ग।
रॉन्ग है, क्योंकि ये सी वाटर को क्या कर रहा है, पॉल्यूट कर रहा है। और यहाँ पे प्लांटेशन कर रहा है ये बच्चा, तो ये क्या कर रहा है, राइट थिंग है या बैड थिंग है?
राइट।
ये राइट है, क्योंकि प्लांटेशन से हम डिफरेंट टाइप्स के पॉल्यूशन को क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। चलिए अब हम डिस्कस करेंगे कि environment क्या होता है। Anything around us is a part of our environment. हमारे चारों तरफ जो भी चीज़ें हैं वो किसका पार्ट है, environment का। It includes both living and non living things. इसके अंदर, environment के अंदर लिविंग मीन्स होता है प्लांट्स, एनिमल्स, बैक्टीरिया यानी micro organism, and non living things like air, water या लैंड, ये सभी आते हैं। तो ये environment के ही दोनों पार्ट होते हैं, living and non living. Animals. Living things interact with the environment. जो लिविंग थिंग्स होती हैं वो इंटरेक्ट करती हैं environment के साथ एंड चेंज अकॉर्डिंगली, और उसे वैसे ही चेंज कर देती हैं। Then they carry out activities to suit their needs with which might cause harmful changes in environment. ये ऐसी चीज़ों को कैरी करती हैं, एक्टिविटीज़ को कैरी करती हैं जो कि नीड्स के अकॉर्डिंग रिक्वायर सूट करती हैं और जो कॉज करती हैं हार्मफुल इन्वायरमेंटल चेंजेस को। Humans have now become a tree threat to the environment. आज के टाइम में जो ह्यूमन है वही environment के लिए क्या बन रहा है, थ्रेट बन रहा है, डर बन रहा है, भय बन रहा है, क्योंकि बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जो environment के लिए बहुत ही हार्मफुल होती हैं। हाँ तो बेटे हम आपसे पूछना चाह रहे थे कि ये इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन, आपने कहा environment में बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही हैं जो ह्यूमन के लिए थ्रेट क्रिएट करती हैं। ह्यूमन ही थ्रेट कर रहा है environment को, यानी कि हार्म कर रहा है। तो वो कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जिससे कि environment पॉल्यूट हो रहा है? क्या आप जानते हैं कुछ चीज़ों के बारे में?
जैसे कि स्मोक, पॉल्यूथन्स, यानी पिन, पिन्नी पिन्नी प्लास्टिक की बोटल्स और वेस्ट को इधर उधर नहीं डालना चाहिए।
यानी पॉलीथीन का यूज़ नहीं करना है हमें। हाँ। हाँ। और कुछ?
बस मुझे
डे बाय डे हम प्लांट्स को कट कर रहे हैं, वो भी क्या प्लांट environment के लिए यूज़फुल होते हैं?
यस।
यस, वेरी गुड। तो चलो हम आगे इस चैप्टर को डिस्कस करेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं pollution. What is pollution? Introduction of harmful substances into the into the environment due to human activities is called pollution. Pollution क्या होता है? अगर हम हार्मफुल सब्सटेंसेस को environment में यूज़ करते हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़ के थ्रू, जैसे कि हमने पॉलीथीन को, आपने बताया कि पॉलीथीन को थ्रो कर देते हैं हम, कचरे को इधर उधर डालते हैं, वेस्ट को, या हम किसी भी चीज़ को बर्न करते हैं, स्मोक रिलीज़ होता है, तो ये सारी एक्टिविटीज़ जब environment में मिक्स होती हैं तो दे कॉज पोल्यूशन, मतलब environment को ये हार्म करती हैं, जैसे एयर, वाटर और सॉइल वगैरह को, तो उसी को हम क्या कहते हैं? पॉल्यूशन कहते हैं। ठीक है, ह्यूमन एक्टिविटीज़ ही बेसिकली रेस्पॉन्सिबल होती हैं पॉल्यूशन के लिए। There are four main types of pollution. वैसे तो बेटा जब आप हायर स्टडीज़ में जाएंगे तो पॉल्यूशन डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, बट अभी जूनियर क्लासेस में अभी आप छोटे हो तो इसीलिए बेसिकली फोर टाइप के पॉल्यूशन होते हैं। आप क्या उनके नाम बताएंगे?
एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन और
Land pollution and noise pollution.
Noise Pollution.
Very good. We have basically four types of solutions: air pollution, water pollution, land pollution and soil pollution. Land pollution को हम सॉइल पॉल्यूशन भी कहते हैं। अब देखो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा फैक्टोपोडिया दे रखा है जो आपके लिए बहुत अच्छा है। ई वेस्ट और electronic waste. E waste means होता है electronic waste, consist of part of computers, mobile phones and other electrical devices. अगर आपसे पूछे व्हाट ई वेस्ट क्या होते हैं तो आप क्या बताएंगे बेटा? जो फ़ोन्स के वेस्ट पार्ट होते हैं, जैसे फ़ोन ख़राब हो जाता है हम ऐसे ही फेंक देते हैं, वो ई वेस्ट कहलाता है। या मोबाइल है या कंप्यूटर है या टीवी है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसको जो ख़राब वराब हो जाती है, उसके कोई पार्ट ख़राब हो जाता है तो उसे हम इधर उधर फेंक देते हैं, उसी को हम बोलते हैं e waste. Electronic, E for electronic waste. Clear? चलिए अब हम पहला पॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। इन सभी टाइप के पॉल्यूशंस को हम अपनी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको पता चल जाए कि कब वीडियो अपलोड हो गई है। और बा-, बाकी चैप्टर की, डिफरेंट बुक की चैप्टर की समरीज़ के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए भी आप चैनल पे जाकर उनको वॉच कर सकते हैं। Thank you, thank you for watching.